जेते कॉंग्रोस पलोग के साना दे हाक च अवाज बलांद कीती गई या उथे ही केंदरी व्यत मंतरी आरुन जेतली जिलंदर वेके पहुंचे जेते उना सिद्धू बारे कोई टिपनी करन तो इनकार कर देता जेतली ने तीजी बार पंजाब च अकाली दल पाचपा सरकार बनन्दा दावा भी ठोक्या जिलंदर पहुंचे केंदरी व्यत मंतरी अरुन जेतली ने पंजाब पहुंच दे हुई ही पंजाब च तीजी बार अकाली दल पाचपारी सरकार बनन्दी आस दाई जेतली ने दावा कीता है कि अकाली दल पाचपा बलो पंजाब च करवाया गया विकास सब नू दिखाई दे रहा है जिस तो साफ है कि पंजाब दे लोक अकालिदल पाच पर साथ लगातार टीजी वार देंगे पिछले साड़े नौ साल से हमारा गठबंदन पंजाब में चुनाव जीतने के बाद दो बार सरकार चला रहा है और सरकार की बहुत उफलब्दियां भी है मुझे तो कई बार यहां आने का अवसर मिलता है और जो लेवल ऑफ डेवलप्मेंट पंजाब में हुआ है विकास हुआ है वो एकदम स्पष्ट सामने नदर भी आता है पहले एक परंपरा रही पंजाब की कई वर्षों तक की हर अल्टरनेटिव चुनाव में सरकार बदलती थी पिछली बार हमने वो वाली परंपरा तोड़ी और दो बार लगातार हमारे गठबंदन की सरकार बनी है और अब अकाली दल और बीजेपी का गठबंदन तीसरी बार जीते है नवजोस सिंग सिद्धू बारे पुछे गए स्वालान दा जवाव विस्तार च देन दी था अरुन जेतली ने सिद्धू नू वेस्ट विशिश देन ची पलाई समझी जेतली मताबक सिद्धू ने फ्रांट बनाले है पर उस दी कुई गतिविती पंजाब ची दिखाई नी दे रही पत्र करान दे वार वार पुछन दे भी जेतली ने सिद्धू उते कुछ टिपणी ना कर दे होय कि है क्यो एस मामले चा कोज नहीं बोलना चाओंदे कोई अब टिपणी करने की हमें आवशकता है ये इस चोजन इस पाथ गुड लग तो हम नवजोज सिंग सिद्धू बारे कोई टिपणी करन तो इनकार कर अरुण जेतली ने आमादवी पार्टी ते निशाने साधने शुरू कर देते अरुण जेतली ने आप सरकार नूँ वो किस तरह की सरकार चला रहे हैं पूरे देश के सामने स्पश्टा है कोई भी अगर दिली के शासन को जो दिली राज्य के शासन को देखे तो उनकी क्वालिटी ओफ गवर्नेंस के सम्मन्द में उतको पता चल जाएगा अगर आप मुझसे पूछते हैं मेरी क्या टिपण अरुन जेतली ने आपते निशाने सार तीजी बार सरकार बनता दावा पंजाब जठोप देता है पर सिद्धू जोडी बारे जेतली दी चुप़ी कई किसम दे सुवाल खड़े करती दखाई दे रही है पिर रपोर्ट क्लोबल पंजाब टीवी झाल